हेलो दोस्तों, welcome to DBS nursery. DBS nursery में आप सभी दोस्तों का हार्दिक अभिनंदन है। आज हम जिस पौधे की बात कर रहे हैं, इस पौधे का नाम इंसुलिन है। इसके बहुत सारे नाम हैं। एक ही पौधे के पूरे भारत में अनेक प्रकार के नाम होते हैं। जैसे इसका लैटिन नाम बताते चले, Costus पिक्टस है। और भी तमिल, कन्नड़ा, केनरू, मलयालम, मराठी, पंजाबी, बंगाली सभी तरह के अलग अलग नाम हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। और किन्हीं को भी किसी भी प्रकार के पौधे की आवश्यकता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरे भारत में कहीं भी घर बैठे मंगा सकते हैं। तो हम इसके इंसुलिन के बारे में सबसे पहले बात कर ले तो भारत में सबसे ज़्यादा बीमारी होने वाली एक बीमारी है जिसका नाम है शुगर, और यह हमारे insulin plant डायबिटीज़ के लिए रामबाण आयुर्वेदिक माना गया है। इसकी पत्ती का स्वाद खट्टा होता है। पौधे के ताज़े पत्ती चबाने से ब्लड ग्लूकोज लेवल को नियंत्रित करने में काफ़ी हद तक मदद करता है। अब हम इस बीमारी को कंट्रोल कैसे करें, इस पर चर्चा कर लेते हैं। इससे पहले हमें शुगर बीमारी के बारे में थोड़ा सा समझना, जानकारी लेना पड़ेगा। शुगर जिसे डायबिटीज़ कहते हैं, डायबिटीज़ दो प्रकार के होते हैं, फर्स्ट टाइप वन और टाइप टू। टाइप वन वह होती है जिसके अंदर हमारे शरीर के अंदर हार्मोन होता है, इंसुलिन नाम का बनता ही नहीं है। टाइप टू में इसमें इंसुलिन तो बनता है मगर बहुत कम मात्रा में। इसकी वजह से हमारे ग्लूकोज है जो पूरे शरीर में घूमता नहीं है, न शरीर में ग्लूकोज जाने की वजह से हमारा शुगर लेवल बढ़ जाता है, जिसके कारण हमें अंग्रेजी और कई तरह की दवाइयों का सेवन करना पड़ता है। ज़्यादा अंग्रेजी दवाओं का सेवन करने के कारण क्या होता है कि हम उसके आदी हो जाते हैं, जिसके कारण काफ़ी नुकसान भी पहुंचता है, क्योंकि अंग्रेजी दवा का काफ़ी साइड इफ़ेक्ट भी होता है। आयुर्वेदिक दवा भारत में एक ऐसी दवा है जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। कुछ नोट करते चले, कुछ लोगों का यह भी कहना है कि शुगर को जड़ से समाप्त हो सकता है क्या, तो हम आपको बताते चले कि शुगर को जड़ से अभी तक समाप्त नहीं किया जा सकता है, लेकिन कंट्रोल रहता है। insulin plant के यूज करने से और गुडमार्क यूज करने से शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है, अंग्रेजी दवा खाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो अब इसके हम फ़ायदे की बात कर ले तो शुगर को कंट्रोल करने के लिए इंसुलिन के पौधे का इस्तेमाल करके कंट्रोल कर सकते हैं। इंसुलिन के ऊपर बहुत सारी यूनिवर्सिटी में रिसर्च किया गया है, जैसे हिमाचल साउथ में भी काफ़ी इंस्टीट्यूट है जहां पर काफ़ी रिसर्च किया गया है, और भारत के अलावा बहुत सारे देशों में लोग शुगर कंट्रोल के लिए इंसुलिन पौधे का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब हम इसके फ़ायदे की बात कर ले, यूज कैसे करना है, तो insulin plant की एक पत्ती सुबह में खाली पेट चबाना है। दूसरा इस्तेमाल करने की विधि है, इसके पत्तियों को तोड़कर धूप में सुखा ले और चूर्ण बना ले, और एक चम्मच छोटे वाले चम्मच से सुबह खाली पेट साफ जल के साथ मिलाकर पी ले। तीसरा विधि है प्रयोग करने का, ताज़े पत्ते को तोड़कर मिक्सर में जूस बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसके और भी बीमारियों में बहुत फ़ायदे हैं जो कि नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। आपने जो अपना कीमती समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।